अरे काली राम का खुल गया पोल कौन है बता ना? की वाशिंटों जी सिंगोड़ मैंक से कौन है ये? वैजे मकरोली ये ओपीस है नहीं है हो गया उसका ढबा गोल पोल हरी बोल हरी खोल हरी बोल प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी हों या भाजपा के रास्टिय अध्यक्ष अमिशाहा या प्रदेश की मुखे मंतरी वसंदरा राजे इनकी जन सभाओं में आपने भीड किये जुटने की दावे खूब देखे या सुने होंगे लेकिन क्या आप जानते हैं कि वहाँ बैठे लोगों को ये तक नहीं पता कि उन्हें वहाँ क्यों लाया गया है चलिए आपको बताते हैं शाहा मोदी और राजे को सुनने आने वाली फिर की हकीकत गूंगट में बैठी इन भहिलाओं को देखकर आप भी सोच रहे होंगे कि मोदी लहर अभी बरकरार है शायद ये लोग अपना काम का छोड़ कर भाजपा के राष्टिय अध्यक्ष अमिशा को सुनने यहां आए है इसी जगे अगर हम आपको कहें कि साहब आप बिलकुल गलत है तो आप सोचेंगे कि शायद हम भी चुनावी स्वार्थ साधने के लिए और आपको बर्गलाने के लिए ये कोशिश कर रहे है इसलिए सबसे पहले आपको सुनाते हैं गुंगट ओडे बैठी इन महिलाओं की जबानी कि आखिर वो यहां आई ही क्यूं है देखा आपने इन महिलाओं को पता ही नहीं कि इनको यहां क्यूं लाया गया है और नहीं इनको पता है कि किस नेता के मुखोटे को हाथ में लेके ये लोग यहां उसी के प्रचार में भागीदारी ने भा रही है हकीकत तो यह है कि अमिच शा की तस्वीर को हाथ में लेकर उन्हें मोधी बताने वाली ये महिलाएं सिर्फ शाह साब की सभा में भीड बढ़ाने के लिए बुलाई गई है क्यों ने बताना कि वाशिंग्टन टीशीं मोधी है को ने ये वैसे मकरोली ये ओपीस है नहीं है है पता आपको पता नहीं है देखा आपने किस तरह जनता को जूट परोसने में भाजपाईयों का कोई मुकाबला ही नहीं है साहब यहीं एक सवाल और खड़ा होता है कि मोधी लहर के दम पर भाजपा सत्ता में पहले काबिज हुई थी क्या इस बार मोधी लहर इतनी बुरी तरे थम चुकी है कि जनता को इस तरह जूट बोल कर पांडाल में बैठाया जा रहा है और फोटो खिचबा कर बाद में खबर छपवाई जाती है कि जनता की भारी भीड के बीच भाजपा का संबोधन हुआ अरे काली राम का खुल गया पोल कोन है बता ना की वासिंटों जी सी मोट रैंक से कोन है ये वैसे मकरोली ये ओपीस है नहीं है हो गया उसका डबा गोल थोल हरी बोल हरी थोल हरी बोल